पेज नमबर 118, कुश्चन नमबर 3 भी करवा दो पेज नमबर देखना 118 पे कुन से हैं? इसके अंदर एक आंथर साहिद गलत है मेरे हिसाब से लास्ट वाला ये कोई तो गलत है, ये सेम ही है 1999, क्या आप ये वाला कुश्चन कह रहे हूँ? जिसमें मिनिमम आपका 600 यूनिट है और मैक्समुम 100 यूनिट है, ये वाला बोल रहे हूँ? डेंजर स्टॉक लेवल भी करेंगा अभी कोईश्चन तो मिल जाए उस टाइस पार, आप मुझे बताईए क्या ये कोईश्चन कह रहे हूँ? मैं इसका solution ही आपको provide कर दूँआ, बिल्कुल simple है, अभी मैं यहाँ पे करवाता हूँ question ये, और अभी मिल जाएगा आपको उसके चिंदा ना करें, मैं एक आगे, इस चप्टर में न, जब हमने start किया था चप्टर, तो इस चप्टर को हमने बाटा था, कि कितने पार्ट में हम इस चप्टर को cover करने वाले हैं, ये देखिए, मैंने कहा था, एक तो हम theory का portion रहेगा, जो कि हम last में cover करेंगे, mid में, क्योंकि मेरा ये मानना है, अगर मैं practical समझा दू, तो ज़्यादा समझ में आता है, EOQ done हो चुका है, level of inventory भी पूरा done हो चुका है, इसमें आपका stock inventory turnover कई वार पूछ लिया जाता है, stock turnover, जिसका formula भी मैंने लिखवाए कि stock turnover क्या होता है, और एक है हमारा store laser, store laser पता है क्या है हमारा वही leafo फीफो जिसकी हम बात कर रहे हैं, लीफो एंड फीफो, जिसकी हम चर्चा कर रहे हैं, तो सर, आज आते हैं, मैंने formula तो लिख दिया था शायद, inventory turnover ratio, ये मैंने समझाया था, honors के अंदर काफी popular मैंने देखा, दो से तीन बार आया हुआ सवाल लई है, जिसके अंदर देखा जाये ना, तो बार भी का ही है inventory turnover ratio, और same questions होता है, बस आपको उल्जा के पूछा जा सकता है, तो इसको memorize रखिएगा, inventory turnover ratio, इसका हमेशा जो answer आएगा, मैंने बताया था, किस में आएगा answer इसका, time में answer आएगा, और turnover ratio, cost of material consumed during the period मतलब COGS, इसके बाद cost of average stock held during the period, यानि कितना average stock है, जिसको मैंने average stock नाम दिया था, short में भी लिखा था हमने, COGS का formula क्या होता है, opening stock, plus में purchase, minus में closing stock, जो की पहले था, वही है, formula नहीं बदनने वाला, एक ये भी कह सकते हैं हम यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे पता है, समस्या कब आ जाता है, मैं बताता हूँ, और average का formula यह है, चलिए इस पे सवाल कर लेते हैं, मैं लास्ट में करने वाला हूँ, इसके सवाल, फिर खतमी हो जाएगा यह, चलिए सर, इन्वेंट्री, टर्न ओवर, रेशियो, क्या होता है सर, सी यो जी एस डिवाइड़ बाई, एवरेज, स्टॉक, सर, सी यो जी एस क्या होता है, सी यो जी एस इस इस इकल टू, प्लस, माइनस क्लोजिंग, सर, एवरेज स्टॉक क्या होता है, ओपनिंग स्टॉक प्लस, यह नॉर्मल है, अब देखे सवाल मेरा, मैं खुदी बना लेतने हैं उस सवाल को, लिख लेतने हैं ऐसा एक्जामपल, बुक में तो साइद, ओनर्स में साइद गीवन है, लेकिन आप धूढ़ना पड़ेगा, इस से बेटर है कि मैं लेखे लेता हूँ, मैंने का सेल्स, 10,000, जी पी आर, 25%, ओन कॉस्ट, ओपनिंग स्टॉक, ओपनिंग स्टॉक, एक हजार, क्लोजिंग स्टॉक, मोर दें, ओपनिंग स्टॉक, मोर दें, more than 3,000 साही सलीख लेता है closing stock more than 3,000 opening find stop turnover ratio चलिए सर इस सवाल का जवाब simple वाला formula लगाने वाला सवाल दिया जाए तो मैं जानता हूं कर लोगे formula लगाना है लेकिन यहां थोड़ा complicated कर दिया और यह सवाल पूछोगे सर क्या है यह material chapter का है मैं बोलूआ नहीं बस कहीं नहीं material word यूज हो रहा है इसमें जादा से जादा इसलिए डाल दिया गया है सबसे पहले formula लगाते है cogs तो cogs is equal to यहां use होगा sales minus gp क्योंकि यहां कहीं भी सवाल में आपको purchase नहीं दे रखता अगर आपको purchase दे देता तो हम opening minus में closing लगा लेते हैं तो sales minus में gp तो sir cogs नहीं पता sales पता है sir 10,000 और gp कहता है cost के उपर और यह ना हमारा cost ही होता है यह हमारा एक तरीके से cost ही होता है इस बात का ध्यान दखना है आपको कि यह हमारा cost ही होता है तो क्या करेंगे हम x का कितने percent तो xy4 इसको solve करेंगे x plus में xy4 is equal to 10,000 x की value निकाल देंगे x की value निकल के आएगा कितना sir 8,000 सीधा मैंने निकाल दिया x की value क्या आगई और x क्या है हमारा cost है अब हमें निकालना है opening stock तो given है closing stock क्या कहता है गुमा के के closing stock जो होगा वो जादा होगा 3,000 किस से तो sir यहां opening stock होने वाला है 1,000 और closing stock होने वाला है 4,000 अब सारी बाते मिल गई आपको अब formula लगा दो ITR मैं short form में लिख रहा हूँ आठ हजार डिवाइड़ बाइ एवरेज स्टॉक एवरेज स्टॉक तर एवरेज स्टॉक क्या होगा एक हजार प्लस में 4000 डिवाइड़ बाइ 2 यानि 2500 अब जो भी आ जाए है 3.2 तो लो जी एक इस टाइब का भी सवाल कर लिया बताइए कोई doubt अब नहीं एक बड़ा interesting point होता है बच्चे भूल जाते है एक word होता है more than एक होता है word time अगर मैं यहाँ पर लिख देता इसी sentence की जगह पर क्या लिखता मैं लिखता क्या closing stop two time off opening two time का मतलब है दो गुना यानि sir closing stock इस सवाल के अंदर आएगा हमारा 2000 तो time का मतलब होता है multiplication और more than का मतलब होता है plus कर देना और कई बार सवाल के अंदर time more than दोनों का इस्तमाल कर लेता है two time one thousand more than तो two time तो 2000 हो जाएगा 1000 और जोड़ेंगे वो काफी complication में चला जाता है तो बड़ा basic सा देखो मैं दुबारा एक बार explain कर देता हूं मेरे सवाल में क्या था सर्क sales दे रखा था और GP कहता है 25% on cost और यह है sales तो directly इस पे 25% नहीं निकाला जासे तो GPR लिख दिया मैंने GPR मतलब gross profit ratio अगर होता सर्फ 25% तो मैं directly इस पे 25% निकाल लेता अगर sales पे होता तो साड़े 700 रुपया जाता COGS लेकिन यहाँ पे cost कहा रहा है अब COGS निकालने का formula एक होता है हमारा opening stock purchase और closing तो opening तो है और closing भी है लेकिन purchase दूर दूर सक नजर नहीं आरा सवाल में तो ऐसे situation में हम दूसरा formula यूज करते है क्या sales minus GP तो हमने एक और formula यहाँ लगाया COGS is equal to sales minus में GP सर अगर हम sales में से GP को घटा दें तो sales क्या ऐसा है 10,000 और GP कहता है कि जो भी तुमारा cost होगा और सचाई यह है COGS का मतलब ही cost है तो बोलता है जो भी cost होगा उसका 20% तो let assume कर लिया हमने COGS को X तो cost का कितने percent कहा 25 तो मैं अगर इसको explain करूँ तो explain में जाओगे तो आप X का 25% निकालोगे that is 25 बटे 100 करो गया जो कि आपका यही बनेगा ultimately calculation जमागटा करके इसके बाद हमने X का value find किया that is हमारा X थाक COGS COGS यानि cost आ गया अब opening stock और closing stock निकाल लिया opening stock तो सवाल में दे ही रखा था कि 1000 है लेकिन closing stock को कहता है कि more than 3000 opening कहने का मतलब है closing stock जो है वो opening से 3000 जादा है तो भाई या opening 1000 तो उससे 3000 जादा कर दो यानि 4000 तो closing आ गया 4000 अब simply हमने formula में put कर दिया बताईए कोई doubt purchase को let नहीं किया मैंने cost को let किया है clear अब leafo, fifo हम अगली class पे लेके जाते हैं leafo, fifo लेकिन आप पहले सुन लेजिए leafo, fifo का topic को हम अगली class पे लेके जा रहे हैं क्युकि वो आदे घंटे में नहीं हो सकता नहीं तो हम अभी cover करते हैं ugly class में leafo, fifo करके हम खतम करेंगे और उसके स्लाइड भी लग जाएगा और साथ के साथ कोसिस रहेगी कि हम theory भी कर ले सर theory में क्या कराओगे आप इस chapter में से सबसे ज़्यादा theoretical question पूछा जाता है जैसे की ABC analysis क्या है एक है ABC activity based costing वो नहीं ABC analysis क्या है A category, B category और C category है क्या costing में यह समझेंगे, एक store laser और bin card के बीच में क्या फरक रहता है यह समझेंगे, बहुत most आपका frequently asking question है, एक पूछा जाता है कि JIT क्या है आपका, JIT JIT just in time बोला जाता है, इससे क्या समझते हो, यह समझेंगे उसके साथ साथ आपके level of inventory के जो फॉर्मूले देखे, उसी फॉर्मूले को theoretical में कैसे explain करना यह देखेंगे, इसको करने के बाद हमारा यह portion हो जाता है, खतम इसके बाद अगला जो chapter हम start करेंगे, इसको खतम करने के बाद, इसी week start कर लेंगे, that is आपका होगा process accounting process accounting बड़ा simple सा chapter है, हलाकि मुझे contract के बाद करना था, लेकिन यह बीच में रह गया था, तो इसके मैंने करवा दिया, internal की वजह से उसके बाद हम process करेंगे, मैं अपने chapter कराने के बता दूँ, पहले कौन कौन सा करेंगे, कुछ बच्चे अगर सोचेंगे के दिक्कत हो जाएगे, इसके बाद मैं जो chapter कराने वाला हूँ, वो है process, तर इसमें से 15 नंबर का सवाल पूछा ही पूछा जाएगा, और आगे पीछे से कोई लेना देना नहीं, यानि मैं जो अब आगे chapter लेके चलने वाला हूँ, क्योंकि daily basis पे बहुत बच्चे enroll होते हैं, तो उनको मैं समझा दूँ, कि जो भी chapter आगे नया start होगा, आपको intimation मिल जाएगा, और साथ के साथ, आपको उस chapter में बिलकुल भी ये नहीं सोचना, कि पिछला तो कुछ नहीं रह गया, connected तो नहीं है, कोई connection नहीं रहने वाला पीछे से, इसके बाद number 2 पे, इसके बाद अगला जो chapter हम start करेंगे, वो करेंगे हम overhead, या labor कर लेंगे, labor काफी बच्चों के सिकायत रहती हमेसा, तो labor करेंगे, labor के बाद हम करेंगे overhead, और सर, overhead में से, एक होता है machine hour rate, और एक होता है distribution, और एक होता है rate, overhead को basically तीन chapter में बाटा गया है, जिन बच्चों का internal है, वो बार बार पूछते हैं, सर, जो previous year के lecture से उसमें overhead पूरा नहीं है, तो मैं उन बच्चों को कहना चाहूँगा, उसमें मैं इन chapter wise कराता हूँ, मैं overhead को, यानि एक मैं कराता हूँ, machine hour rate, अलग chapter, overhead का ही पार्ट है, और एक overhead distribution, उसे अलग separately लेके चलता हूँ, बड़ा chapter है यह, इसके बाद हमारा चार नंबर पे start होगा service cost, चार नंबर पे start होगा हमारा service cost, service cost के बाद जैसे ही हमारा यह खतम होगा, कितने chapter रह गया है, एक, दो, तीन, चार्ट, और क्या रह गया, हाँ, क्या, अब इसके बाद कुछ ऐसे chapter है, जैसे A, B, C, activity based costing, और ऐसे ही है, integral known, एक बार दिखाना है, new book में है भी है, हटा दिया यह, प्रोग्राम में तो नहीं है, cost control and known, integral account, ओके, एक है cost control, बस, आप मान के चलिए, जो बच्चे square हो रहे थे, कि कैसे करेंगे, जो बच्चा in chapter, देखो हमारा syllabus इतना ही pending है, ज़्यादा नहीं है, इसमें pending, क्योंकि हमने cost sheet कर लिया, हमने reconciliation कर लिया, हमने contract account कर लिया, और हम material खतम करने के stages पे हैं, चार chapter done हो चुके हैं, और एक, दो, तीन और चार chapter यह pending है, जिसमें से समय भी मैं बता दूँ, इसके अंदर मुझे लगने हैं दो दिन, labor costing में, process थोड़ा लंबा जाएगा, इसमें मैं one week से plus लूँआ, यानि two week मान लूँआप, और बाकी इसमें आपका लग सकता है two week plus, और इसके अंदर लगेगा आपका four class, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं, मेरा target यह है कि आपका 15 में से exam है, मैं 15 तारिक, 15 या 25 तारिक तक अपरेल में खतम कर दूँगा, costing तो at least, अब इसके बाद सर, जो कुछ chapter मन में आ रहागा सर, आपने single output का नाम नहीं लिया, सर आपने job batch costing का नाम नहीं लिया, सर आपने joint product और by product का नाम नहीं लिया, सर ये दो chapter भी है, इसका नाम नहीं लिया, ये सारे है theoretical based chapter, बड़े छोटे छोटे chapter, जिसके अंदर हम much time ना लगाएं, अगर दो दिन में भी, तो ये तीन चार chapter करें जा सकते हैं, बड़े chapter ये हैं, जिसके अंदर हमारा ज्यादा समय जाने वाला है, तो next class में हम material to be continue रखेंगे, सर, new schedule भी हम join कर सकते हैं, बिल्कुल, इसी के according चलना है, बाकि मैं कल दुबारा से एक, आप लोगों को time table के basis पर बना के दे दूँगा, मैं, मैं महेश्वरी मित्तल के सारे question करवाता हूं maximum, अब इसके बाद 10 year जैसे आ जाएगा, 10 year के भी कराने लगूँगा, सर, share capital, अरे share capital कहां सा आ जिया, मैं डलवा दूँगा, कल सबसे पहले, आज ही करता हूँ, आज डल जाएगा, आपका अब है, पेज नमबर 188, प्रोग्राम नहीं आया, इस question को मैंने दे दिया, बच्चों को home work में करके solution आएगा, आपको सीधा भेज दूँगा, या मैं ही करके दे दूँगा, आप corporate का 10 year तो ले सकते हो जाके market में, आज day जैसे मैंने बताया कि कल, या most probably परसो, मैं कल number ही लिख दूँगा, जो कि corporate का सारा 10 year sold out करते हैं, मैं number कल दे दूँगा, अभी दूँगा तो आप परिशान करोगे उनको, तो मैं number ही दे दूँगा, जिससे कि आप easily contact कर रपाऊगे, बिल्कुल, notes, notes बिल्कुल, ये सारे जितने भी upload हो जाएंगे आपके, चीक है, good night, cause के 10 year में one week और लगेंगे, arrange हो रहे हैं question, अपके पुरानी हो, चीक है, येस, revision तो one short revision रहेंगे वो सारे, चलिए ठीक है, good night, मैं check कर लूँगा, मैं कल से सारे जितने भी videos में उपर नीचे हो गया, नए application के वेशे से उसको ही मैं कल से देखना है, start कर रहा हूँ, ओके, good night. झाल झाल